हेलो फ्रेंड्स, आज हम सिक्स्थ क्लास की बुक HONEY SUCKLE का CHAPTER 8 करने जा रहे हैं, जिसका नाम है A GAME OF CHANCE। A game of chance का मतलब क्या है? ऐसा गेम जिसमें हमें कोई चांस मिले, और चांस कैसा मिले कि हम उसमें जीत भी सकते हैं और हार भी सकते हैं। वैसे तो सभी गेम्स में ऐसा ही होता है, लेकिन जैसे आप कभी फेयर में जाते हैं, मेले में जाते हैं, तो वहाँ पर आपको बहुत सारे ऐसे गेम्स खेलने के लिए मिल जाएंगे जिसमें आपको पैसे देने हैं और आपको कुछ चांसेज मिलने हैं। फॉर एग्जांपल, जैसे एक बॉल से आपको कुछ गिलास रखे हुए मिलते हैं और आपने उस बॉल से उन गिलास को नीचे गिराना है। अगर आपने गिरा दिया तो आपको 100 या 200 रुपये मिल जाएंगे। अगर नहीं गिराया तो जो आपने उस बॉल को मारने के लिए पैसे दिए थे वो आपके वापस नहीं मिलेंगे। इसी प्रकार से कुछ आपको घेरे मिलते हैं। अगर आप घेरे उनको वहाँ पर रखी हुई चीज़ें को ऊपर डालते हैं और जिस चीज़ के ऊपर वो रिंग, वो घेरा डल जाता है, वह चीज़ आपकी हो जाती है। अदरवाइज आपने घेरों को डालने के लिए जितने पैसे दिए थे वो आपको वापस नहीं मिलते। A GAME OF CHANCE में इसी प्रकार की एक घटना का वर्णन है, Explanation है। इसका मुख्य कैरेक्टर है रसीद। रसीद क्या है? रसीद हमें इस घटना को एक्सप्लेन करता है, इस घटना को बताता है। रसीद क्या कहता है कि हमारे गांव में हर साल की तरह इस साल भी मेला लगा है। और मेला किसके उपलक्ष्य में लगा है? On account of Eid. Eid का त्यौहार है, ईद का फेस्टिवल है। ईद का फेस्टिवल एक ही दिन का है, लेकिन जो फेयर है वो कई दिन चलता रहता है। रसीद हमें एक्सप्लेन करता है कि उस मेले में बहुत सारे ट्रेड्समैन, बहुत सारे व्यापारी, बिजनेसमैन आते हैं, अपनी अपनी चीज़ें लेकर के वो वहाँ पर आ जाते हैं और उनको बेचते हैं। दूर से, नज़दीक से, सभी जगह से इस प्रकार के लोग उस मेले में पहुँच जाते हैं। आपको मेले में एक पिन से लेकर के, छोटी सी पिन होती है, उस पिन से लेकर के बफेलो तक मिल जाएंगे। मतलब कहने का अभिप्राय यह है कि जो भी चीज़ आप खरीदना चाहो मेले से आपको वो चीज़ें मिल जाएगी। अब रसीद किसके साथ मेले में गया? रसीद हमें बताता है कि उसके अंकल उसे मेले में अपने साथ लेकर के गए। साथ में एक कैरेक्टर और जिसको इसने भैया कहा है। और भैया कौन है? भैया इनका डोमेस्टिक सर्वेंट है, इनका घरेलू नौकर है। ये तीनों मेले में जाते हैं। मेले में बहुत ज़्यादा भीड़ है। अंकल इनको लीड कर रहे हैं। लीड कर रहे हैं मतलब अंकल आगे आगे चल रहे हैं और ये दोनों पीछे पीछे चल रहे हैं।
मेले में क्या होता है, अंकल के कुछ फ्रेंड्स मिल जाते हैं। किसके अंकल के? रसीद के अंकल के कुछ फ्रेंड्स मिल जाते हैं और वे चाहते हैं कि रस, अंकल उनके साथ कुछ समय स्पेंड करे। अब अंकल रसीद को बोलते हैं कि मैं अपने फ्रेंड्स के साथ कुछ टाइम स्पेंड करना चाहता हूँ, तुम भैया के साथ चले जाओ और मेले को देखो और वापस आकर के यहीं मुझे मिल जाना। रसीद ये बात सुन करके खुश होता है। अक्सर बच्चे ऐसा ही चाहते हैं कि वे अकेले मेले में जाएं, हमारे साथ हमारे अंकल, आंट, मदर, फादर कोई ना जाए, हम अपने फ्रेंड्स के साथ एंजॉय करें। तो रसीद जब अंकल से ये बात सुनता है कि उसके अंकल अपने फ्रेंड्स के साथ कुछ टाइम स्पेंड करना चाहते हैं, तो वह खुश हो जाता है और भैया के साथ मेला देखने चले जाता है। उधर अंकल ने उनको जगह बता दी थी कि आप इसी जगह आकर के मुझे वापस से मिल लेना। और हाँ, अंकल ने रसीद को एक वार्निंग भी दी थी। वार्निंग क्या थी कि ना तो तुम मेले से कुछ खरीदोगे और ना ही ज़्यादा दूर जाओगे, जो भी खरीदना होगा मैं तुम्हें खुद खरीद कर दूंगा। और रसीद अपने अंकल से ऐसा प्रॉमिस कर लेता है। उसके बाद एक शॉप से दूसरी शॉप, दूसरी से तीसरी शॉप, रसीद और भैया दोनों ऐसे जा रहे हैं। रसीद का मन करता है बहुत सारी चीज़ें खरीदने के लिए, लेकिन उसको वो प्रॉमिस याद आ जाता है जो उसने अपने अंकल से के साथ किया है कि जब तक मैं ना आऊँ तुम कुछ भी ना तो खरीदना और ना ही ज़्यादा दूर जाना। तभी इनको मिलती है एक शॉप जिसके ऊपर लिखा होता है द लकी शॉप। अब शॉप का क्या नाम है? The lucky shop. जो उसका शॉपकीपर है जो वहाँ पर बैठा हुआ है, ना तो वह ज़्यादा यंग है और ना ही ज़्यादा बूढ़ा है, neither too young nor old. तो फिर कैसा है? मिडल एज्ड मैन है, अधेड़ सी उम्र का व्यक्ति है और ना ही तो ज़्यादा स्मार्ट है और ना ही ज़्यादा लेजी है। यानी कि उन शॉपकीपर के बारे में रसीद ने एक्सप्लेन किया है कि वह शॉपकीपर जो लकी शॉप पे बैठा है, ना तो ज़्यादा जवान है और ना ही ज़्यादा बूढ़ा है, मिडल एज का, एज का एक व्यक्ति है। और वहाँ पर सभी लोग अपना लक, अपना भाग्य ट्राई कर रहे हैं। कैसे ट्राई कर रहे हैं? वहाँ पर कुछ डिस्क रखी हुई है। क्या रखी हुई है? डिस्क। कुछ डिस्क रखी हुई है और उन डिस्क पे नंबर है, किसी पे चार, किसी पे फाइव, किसी पे वन, किसी पे टेन, वन से लेके टेन तक उन सारी डिस्क पे नंबर लिखे हुए हैं। वहां पर क्या है कि आप पचास पैसे दोगे, फिफ्टी पैसे दोगे और आपको कि-, क्या मिलेगा? सिक्स। आपको सिक्स डिस्क मिल जाएंगे। उन डिस्क के नंबर को, जैसे फोर और फाइव नाइन और एक वन टेन, टेन और टेन ट्वेंटी, जो भी इनका टोटल आएगा वो टोटल वहाँ पर उस शॉप में रखी हुई कुछ चीज़ों पर लिखा हुआ है। बीस आ गया और आप देखते हो कि बीस किस चीज़ पे लिखा हुआ है, पेन पे लिखा हुआ है, तो आपको पेन मिल जाएगा। तो इस प्रकार से ये सिस्टम वहाँ पर था। तो रशीद ने देखा कि एक बूढ़ा आदमी आता है और अपने लक को ट्राई करता है। और कैसे ट्राई करता है? फिफ्टी पैसे देता है। फिफ्टी पैसे में क्या मिलता है उसको? सिक्स डिस्क मिल जाती हैं, छः, जैसे तो चार हो गई, दो और उन पे कुछ नंबर लिखे हुए हैं सभी डिस्क पे, और उन नंबर का टोटल आता है फिफ्टीन। कितना टोटल आता है उनका? फिफ्टीन उनका टोटल आ जाता है। उस बूढ़े आदमी को फिफ्टीन टोटल आने पर क्या मिलता है? वो क्या देखता है कि जो फिफ्टीन नंबर है वो एक दुकान में रखी हुई बहुत ब्यूटीफुल सुंदर क्लॉक, उस क्लॉक पे क्या लिखा हुआ है? फिफ्टीन। तो उस बूढ़े आदमी को क्या मिल जाता है? वो क्लॉक मिल जाती है। उसका लक अच्छा था, लेकिन जो शॉपकीपर है वो उससे उस घड़ी को वापस खरीदना चाहता है। भाई मैंने इनाम जीत लिया, घड़ी मेरी हो गई। अब शॉपकीपर क्या कहता है कि मुझे वो घड़ी वापस दे दो। अब वो बूढ़ा आदमी उस घड़ी को, उस ब्यूटीफुल क्लॉक को वापस शॉपकीपर को बेच देता है। कितने रुपए में? पंद्रह रुपए में, फिफ्टीन रुपीज में उसको बेच देता है। रसीद ये सब देख रहा है। तभी एक लिटिल बॉय आता है, एक छोटा सा लड़का आता है, लेकिन वो लड़का जो है रसीद से थोड़ा बड़ा था, रसीद से थोड़ा बड़ा था, रसीद जितना यंग था उससे थोड़ा सा बड़ा था। अब वो लड़का क्या करता है, वो भी अपने लक को आजमाता है और क्या करता है, फिफ्टी पैसे देता है और छः डिस्क ले लेता है। उन छः डिस्क का जो टोटल आता है उस पर उसे क्या मिलता है, उस पर उसे एक कॉम, एक कंघा मिलता है। कंघा करते हैं ना बालों पे, एक कॉम मिलता है। लेकिन उस कॉम की कीमत कितनी थी? ट्वेंटी फाइव पैसे। ट्वेंटी फाइव पैसे में वो लड़का वापस उस कॉम को किसको बेच देता है? शॉपकीपर को बेच देता है। फिर वह दोबारा फिर अपने लक को आजमाता है, फिर पैसे देता है, फिर छः डिस्क मिलती हैं। अब की बार उसको क्या मिलता है? एक फाउंटेन पेन मिलता है। और फाउंटेन पेन की कीमत कितनी थी? थ्री रुपीज। वो थ्री रुपीज में शॉपकीपर वो फाउंटेन पेन भी उससे वापस खरीद लेता है। इसके बाद वह लड़का तीसरी बार, थर्ड टाइम, फिर अपना लक को आजमाता है और तीसरी बार उसको क्या मिलता है? एक रिस्ट वॉच, कलाई घड़ी, जिसकी कीमत कितनी है? ट्वेंटी फाइव रुपीज। अब वह लड़का पच्चीस रुपये की जो रिस्ट वॉच है वह भी वापस शॉपकीपर को बेच देता है और एक अच्छी डील, एक अच्छा कैश लेकर के वहाँ से जाता है। लड़के ने तीन बार अपनी किस्मत को आजमाया और तीनों बार उसको कुछ ना कुछ मिला। उसको एक कॉम मिला, उसको एक फाउंटेन पेन मिला, उसको एक रिस्ट वॉच मिली और तीनों चीज़ें वो वापस शॉपकीपर को बेच करके अपने पैसे लेकर के चला जाता है। अब रसीद ये सब कुछ देख रहा है।
अब रसीद भी चाहता है, क्या का चाहता है, वह भी अपने लक को ट्राई करना चाहता है। उसने भैया की तरफ देखा कि मैं भी ट्राई करूं क्या। भैया ने उसको एनकरेज किया कि ठीक है, हाँ बिल्कुल करो, ये तो बहुत अच्छा डील है, इसमें तो कुछ ना कुछ मिलता ही है। और रसीद ने फिफ्टी पैसे उसको दिए और बदले में क्या मिला, सिक्स डिस्क्स उसको मिल गई। लेकिन उस सिक्स जो सिक्स डिस्क है उनका टोटल करने पर उसको क्या मिलता है, टू पेंसिल्स। अब रसीद का पहला इनाम क्या है, टू पेंसिल्स उसको मिलती हैं और उनकी कीमत कितना है, ट्वेंटी फाइव पैसे। रसीद दोबारा फिर ट्राई करता है, अब की बार उसको मिलती है एक बोतल ऑफ इंक, स्याही की दवात। अब बोतल ऑफ इंक जिसकी कीमत भी कितनी है, ट्वेंटी फाइव पैसे है। लेकिन वो फिर से ट्राई करता है, फिर से पैसे देता है और उसका भाग्य उसका साथ नहीं देता। लास्ट में केवल ट्वेंटी फाइव पैसे वो विन करता है, ट्वेंटी फाइव पैसे की चीज़ को विन करता है। अब इधर शॉपकीपर बोलता है अगर आप ट्वेंटी फाइव पैसे इसमें मिला दो तो फिफ्टी पैसे में आप लास्ट चांस अपना ले सकते हो। और रसीद ऐसा ही करता है, ट्वेंटी फाइव पैसे और देता है और लास्ट चांस में भी उसको कुछ नहीं मिलता। इस प्रकार से रसीद काफ़ी ज़्यादा उदास है। रसीद को काफ़ी सारे लोग देख रहे हैं, उसके ऊपर हंस रहे हैं, कोई भी उसके लिए सिंपथी, सहानुभूति नहीं दिखाता कि भाई तुम इतना पैसा यहाँ पर गंवा चुके हो, लुटा चुके हो। अब रसीद भैया के साथ वापस उस जगह चला जाता है जहाँ पर अंकल ने मिलने के लिए कहा था। अब अंकल रसीद को देखते हैं और देख करके क्या कहते हैं, Rashid you looked so upset, what is the matter. Rashid तुम इतने अपसेट क्यों दिखाई दे रहे हो, क्या मैटर है, क्या बात है, क्या प्रॉब्लम है। रसीद तो कुछ नहीं कहता, लेकिन रसीद के साथ जो भैया है, जो डोमेस्टिक सर्वेंट है, वह पूरी कहानी को एक्सप्लेन करता है। अंकल ना तो ज़्यादा उदास होते हैं और ना ही ज़्यादा नाराज़ होते हैं, लेकिन अंकल उसको एक्सप्लेन ज़रूर करते हैं कि उस शॉपकीपर ने तो तुम्हारा पागल बनाया है, ही मेड you fool. और रसीद कहता है कि नहीं ऐसा नहीं है, ये तो मेरा लक ही ऐसा था, मेरा लक ही बेकार था, क्योंकि वहाँ पर एक बुजुर्ग आए थे, एक ओल्ड मैन आए थे, वो भी जो है प्राइज जीत करके ले गए, और वहाँ पर एक लड़का आया था, उसको भी काफ़ी सारी चीज़ें मिली।
तब अंकल उसकी पीठ को थपथपाते हैं और उसको क्या दिलवाते हैं? उसको एक ब्यूटीफुल अम्ब्रेला, बिस्किट्स और मिठाइयाँ। रशीद को ये तीन चीज़ें दिलवाते हैं और कहते हैं कि जो वो आदमी थे ना, वो बूढ़ा आदमी था या जो लड़का था, वो सब शॉपकीपर के ही आदमी थे। वे क्या करते हैं? केवल आपको अट्रैक्ट करते हैं कि इनको देख करके कि ये प्राइज जीत रहे हैं, दूसरे लोग भी आएंगे और हमें पैसा देंगे। उनका मेन मोटिव क्या है? पैसा बनाना है। तो इस प्रकार से इस कहानी से हमें यही मैसेज मिलता है कि जो मेले में इस प्रकार की चीज़ें होती हैं जो आपको अट्रैक्ट करती हैं, वो आपको के लिए फ़ायदेमंद नहीं होती, आपको नुकसान ही दे करके जाती हैं। फिर अंकल रशीद को बोलते हैं कि चलो ठीक है, गांव में जा कर के अपने बैड लक के बारे में, या फिर सही अर्थों में क्या कहें, अपनी फूलिशनेस के बारे में, अपनी मूर्खता के बारे में किसी को मत बताना। और इस प्रकार से ये कहानी समाप्त हो जाती है। I hope आपको पूरी कहानी समझ में आई होगी। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और बेल आइकन बटन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो वीडियोज के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। Thank you, have a nice time.